रॉबर्ट ने बहुत छोटी उम्र में एक्टिंग शुरू कर दी थी। केवल पाँच वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी पहली फ़िल्म पाउंड की थी। ये फ़िल्म रॉबर्ट के पिता ने ही बनाई थी। उन्होंने इसके बाद भी अपने पिता की कई फ़िल्मों में छोटे किरदार निभाए। उनके पिता ड्रग एडिक्ट थे। उन्होंने अपने बेटे को केवल सिक्स वर्ष की उम्र में ही मैरिजुआना का सेवन करने दिया, जो सेहत के लिए हानिकारक होती है। रॉबर्ट तब बहुत छोटे थे तो उन्हें इन सब चीज़ों के बारे में समझ नहीं थी। वे भी अपने पिता की तरह ड्रग्स लेने लगे। जब वे एट वर्ष के हुए तो उन्हें भी ड्रग्स की लत लग चुकी थी। रॉबर्ट का बचपन बहुत मुश्किलों में बीता। उनके माता पिता का तलाक हो गया और वे अपने पिता के साथ लॉस एंजल्स में रहने लगे। वहाँ भी वे ड्रग्स लेते थे। 16 साल के हुए तो उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और वापस न्यूयॉर्क अपनी माँ के साथ रहने आ गए। वो फिर से फ़िल्मों की तरफ़ बढ़े और 1983 से 1990 तक कई फ़िल्मों में काम किया। वे लोगों की नज़रों में आने लगे थे लेकिन उनकी ड्रग्स लेने की आदत जारी थी। 1990 में उन्होंने कई बार नशे से पीछा छुड़ाने की कोशिश की पर हर बार निराशा हाथ लगी। अब हॉलीवुड में उनका कोरियर रफ्तार पकड़ रहा था। उन्होंने मीडिया की नज़रों में भी बेहतरीन एक्टर की छवि बना ली थी। उनकी कुछ फ़िल्में काफ़ी हिट भी हुई। वे 1992 में चैपलिन फ़िल्म में एक्टिंग की वजह से ऑस्कर अवार्ड के लिए नामांकित हुए थे। जहाँ एक तरफ़ उनकी एक्टिंग की तारीफ़ हो रही थी, वहीं दूसरी तरफ़ ड्रग एडिक्शन और विवादों में घिरे रहने की वजह से निंदा भी होती थी। 1992 में उन्होंने शादी कर ली और करीब तीन चार साल तक विवादों से दूर रहे। फिर एक दिन अचानक उन्हें ड्रग्स लेने के लिए एक वर्ष की जेल हो गई। उन्होंने एक साल जेल में ही गुजारा जहाँ दूसरे कैदी उन्हें पीटा करते थे। ये रॉबर्ट के जीवन का सबसे मुश्किल दौर था। जेल से छूटने के बाद उनकी पत्नी ने भी उन्हें तलाक का नोटिस भेज दिया। 2001 तक उन्हें कई बार अरेस्ट किया जा चुका था। 2004 में उनके जीवन में नया मोड़ आया, जब वे सुजैन लेविन से मिले। दोनों ने 2005 में शादी कर ली। सुजैन ने रॉबर्ट के सामने एक शर्त रखी कि अगर साथ रहना है तो उन्हें ड्रग्स छोड़ना होंगी। रॉबर्ट ने ड्रग्स और सुजैन के बीच सुजैन को चुना। धीरे धीरे वे ड्रग्स से दूरी बनाने लगे थे। हालाँकि शुरुआत में ये काफ़ी मुश्किल था, लेकिन हिम्मत करके उन्होंने इस एडिक्शन को अलविदा कह दिया। यूँ तो उन्होंने इस बीच कई फ़िल्मों में काम किया, पर उनकी ज़िंदगी का सबसे अहम पल तब आया जब आयरन मैन के लिए उन्हें टोनी स्टार्क के किरदार का प्रस्ताव मिला। उन्होंने यह प्रस्ताव स्वीकार किया और इसके बाद वे एक बॉक्स ऑफ़िस स्टार बन गए। उन्हें पूरी दुनिया से खूब प्यार मिला। इसके बाद से उनकी हर फ़िल्म ब्लॉकबस्टर होती थी, जैसे Avengers, Captain America Civil War, Sherlock Holmes वगैरह। आज रॉबर्ट को पूरे विश्व में आयरन मैन के नाम से ही जाना जाता है। Rewriting in Hindi.